दोस्तो आपने अक्सर देखा होगा कि जब हम होटल्स या फिर रेस्टोरेंट्स में खाना खाते हैं तो हमें खाना खाने के बाद गुड या फिर सौफ सर्व किये जाते हैं क्या आपने सोचा है कि ऐसा क्यूं है क्यों हमें खाना खाने के बाद सौफ खाने के लिए दिये जाते हैं दरसल दोस्तों सौफ हमारे डेजेशन के लिए बहुत जादा फाइदे मन्द होते हैं ये हमारी constipation की problem, indigestion की problem को खतम कर देते हैं जितना हमारा digestion strong होगा उतना ही हम बिमारियों से बच सकते हैं दोस्तो स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में जिसमें कि मैं आपको सौफ के कुछ ऐसे फाइदे बताऊंगी जिसके बारे में जानकर आप हैरान हो जाएंगे और आप आज ही खाना खाने के बाद सौफ खाना ज़रूर शुरू कर देंगे दोस्तो सौफ एक पहुत ही अच्छी आयरुवेदिक ओश्री है जिसका इस्तेमाल करके आप अपटी कई बिमारियों को खतम कर सकते हैं दोस्तो सबसे पहले मेरी आप से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Right Home Remedies को सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सबस्क्राइब कर दीजिए और साथ में जो बैल आइकन है उस पर भी ज़रूर क्लिक करें ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो लाएं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले क्योंकि हम समय समय पर आपके साथ ऐसी जानकारी शेयर करते हैं जिसका इस्तेमाल करके आप घर पर ही अपने आपको स्वस्त रख सकते हैं आप भीमारियों से चुटकारा पा सकते हैं तो जल्दी से चैनल को सबस्क्राइब करें दोस्तो जैसे की मैंने आपको बताया कि सौफ हमारे डेजेशन के लिए बहुत ज़ादा फाइदे मंद होती है दोस्तो इंडेजेशन की वज़े से ही हमें कॉंस्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम हो जाती है कई लोगों को लगता है कि कॉंस्टिपेशन इंडेजेशन ये कोई बिमारी है ही नहीं लेकिन ये गलत है दोस्तो यही सबसे बड़ी बिमारी है ये एक ऐसी बिमारी है जिसके कारण से आपको सो और तरह की बिमारियां हो सकती है और आप खुद सोच लीजिए कि अगर आप सो बिमारियों का इलाज करवाने जाएंगे तो आपके कितने पैसे खर्च हो जाएंगे दोस्तो मैं जानती हूँ कि आप मेरी बात पर यकीन नहीं करेंगे तो चले मैं आपको बताती हूँ कि मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ दोस्तो कॉंस्टी पेशिन यानि की कब्स होने पर हमारे श्रेज से गंदगी बाहर नहीं निकलती वो गंदगी हमारे श्रीर में ही जमा होती रहती है और जब वो गंदगी चेहरे के जरीये बाहर निकलती है तो हमें पिंपल्स की प्रॉब्लम हो जाती है जब वो गंदगी क कौंस्टी पेशन के कारण आपके श्रीर में गंदगी जमा होती रहती है और आपका श्रीर बिमारियों से घिरता चला जाता है दोस्तो आप खुदी सोचिए कि अगर आपके पास एक भरा हुआ डस्ट बीन है और एक खाली डस्ट बीन है तो जादा कीट पतंगे जादा कीड के मकोड़े कहां पर आएंगे जो डस्ट बिन भरा हुआ है तो इसी तरह जब आपको कॉंस्टी पेशन हो जाती है तो श्रीर से गंदगी नहीं बहार निकलती वह गंदगी श्रीर में जमा होती रहती है और हमें कई तरह के बैक्तीरिया और वाइरस खेड लेते हैं और हम शिकार होते जाते हैं इसलिए दोस्तों आपको खाना खाने के बाद सौफ जरूर खाने चाहिए सौफ आपके डेजेशन को स्ट्रोंग कर देते हैं कोंस्टी पेशन की प्रॉबलम को खतम कर देते हैं श्रीर से गंदगी को बाहर निकाल देते हैं साथी साथ दोस्तों ये वजन को कम करने के लिए बहुत ही बहतरीन है आज के समय में वजन बढ़ना मोटापा एक बहुत बड़ी समस्या है लड़का हो चाहे लड़की हर कोई चाहता है कि वो पतला रहे उसकी तोंद ना निकली हो उसका धूथुला पेटना हो इसके लिए बहुत सारे लोग जीम जा जाते हो दवाइयां खाते हो आपका वजन कम हो जाता है लेकिन जैसे ये आप सपलीमेंट्स घाना बंद कर देते हो आपका वजन फिरसे बढ़ने लगता है ऐसा क्यести क्योंकि दोस्तों मेइन प्रॉब्लम है आपका SAY मेटाबोलिंजम रेड जब तक आपका मैटाबोलिंग सरे पंद नहीं है तब तक आपका वजन बड़ी घा रम आपके मेटाबोल्जम रेट को बैलेंस फार धार क्युत होता है उसके काने के नियूट्रिस होते हैं वो आपकी बॉड़ी को अच्छी तरह से मिल ही नहीं पाते इसलिए आपके मेटाबॉलिजम रेट का बैलेंस होना बहुत जादा जूरी है और सौफ का इसेमाल करके आप अपने मेटाबॉलिजम रेट को बैलेंस कर सकते हो अपने बढ़ते हुए वजन से चुटकारा पा सकत को खतम करते हैं कैंसर चोकि आज एक बढ़ी समस्या है की जानते हैं कि कैंसर के सैल हम सब की बॉडी में है लेकिन हम इस फीमारी बनने से रोख सकते हैं अगर खाना खाने के बाद सौफ खाए हैं और एक पाटिकुलर और्गन में कठे हो जाते हैं तो ये कैंसर यानि की बिमारी का रूप ले ले लेोते हैं और इसके इलाज पर कितने ठीट ह्कर छोते हैं यह तो मुझे आपको बताने की जरूरत ही रही है इसलिए तो लोग इस बीमारी का नाम तक नहीं लेना चाहते लोग इस बीमारी को दूसरी बीमारी के नाम से बुलाते हैं लेकिन दोस्तों इसके बारे में जानकारी होना बहुत जादा ज़रूरी है कैंसर से बचने के लिए बस आपको ऐसी चीज़े खानी है जो दोस्तो इसके लिए एक बहुती साधारन सी रेमिडी है आपको बस क्या करना है बराबर मातरा में सोंफ बादाम और धागे वाली मिश्री देनी है और आपको इसका एक पाउडर तयार कर लेना है दोस्तो अगर आप इस पाउडर का रोज एक चमच भी खाते हूँ तो इससे आपके आँखों की रोशनी बढ़ने लगती है दोस्तो आखे हमारे श्री का बहुत इंपोर्टेंट हिस्सा है और बहुत नाजुक ही इसका ध्यान रखना भी हमारी ही जिम्मेदारी है दोस्तो आज हमारा ज्यदातर काम फोन्स और लैपटोप्स पर होता है जिसका सबसे बुरा असल हमारी आखों पर ही पढ़ता है। दोस्तो आपने भी देखा होगा कि आज कल छोटे बच्चों को ही चश्मा लग जाता है। दोस्तो अगर आप आखों की रोश्णी को बढ़ाना चाहते हो, चश्मे से चुटकारा पाना चाहते हो, तो एक बार इस remedy को ज़रूर ट्राय करें, और इस remedy को आपको कुछ महीने लगातार जरूर खाना है, मैं ये नहीं कह रही कि एक महीने में ही आपका चश्मा उतर जाएगा, लेकिन धीरे ध साथी दोस्तों सो वात दोश को बैलेंस करता है। आयुरवेद में हमारे सारी भीमारियों का कारण तीन दोशों को ही बताया गया है। वात, पित और कफ। दोस्तों जब वात यानि की वाई बढ़ जाती है तो हमारे श्रीर में दर्द रहने लगता है। गठिया के प्रॉब समझ्या है जिससे कि आज बहुत सारे लोग परिशान हो जुके हैं। अगर आप खाना खाने के बाद सौफ खाते हो तो इससे आपका वात दोश भी धीरे धीरे बैलेंस हो जाता है। इसके साथ साथ ये एक बहुत अच्छा माउथ फ्रेशनर तो है ही। कई लोगों को किरिया को खतम करने के लिए सौफ बहुत ही बहतरीन है। आप खाना खाने के बाद सौफ खाकर खुद को कई बिमारियों से घर पर ही बचा सकते हैं। मुझे उमीद है कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। और आप इसे जादा से जादा शेयर करना बिल्कुल न अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी से से लाइक करें, जादा से जादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले। आपसे अगली वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए बबाए।